दो बेटे। जया के दो बेटे हैं, बड़ा बेटा करण और छोटा बेटा प्रीतम। दोनों की भी शादियां हो चुकी हैं। करण अमेरिका में रहता है और अच्छा खासा पैसा कमाता है। वहीं जया भारत में प्रीतम के साथ रहती है, जो ठीक ठाक पैसे कमा लेता है। लेकिन वो अपनी माँ जया और पिता राजेंद्र को किसी भी चीज़ की कमी खलने नहीं देता, जिसके बावजूद भी जया को प्रीतम और उसकी बीवी यानी कि अपनी छोटी बहू निमृत की कोई कदर नहीं होती।
माँ ये देखो, मैंने आपके लिए ये साड़ी लाई है। आपका पसंदीदा रंग है ना ये?
अरे ये तो बहुत ही महंगी लग रही है बेटा।
काय की महंगी? अरे ये घर संभाल ले वही बहुत है। मेरा करण तो हर महीने मुझे बीस से तीस हजार भेजता है। ये प्रीतम तो बस घर संभाल ले उतना ही काफ़ी है। और ये साड़ी ना मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आई, इसे निमृत बहू को ही दे दे। मैं तो डिज़ाइनर साड़ियाँ पहनती हूँ। हाँ। जया इतना कहकर वहां से चली जाती है। प्रीतम और निमृत को जया की बातों का बहुत बुरा लगता है, लेकिन फिर भी वो दोनों जया और राजेंद्र की सेवा करते ही रहते हैं। प्रीतम दिन रात कड़ी मेहनत करता है। एक रोज घर की डोरबेल बजती है और जब जया दरवाज़ा खोलती है तो वो देखती है कि अमेरिका से करण ने गिफ्ट्स भेजे हैं।
अरे वाह, मेरा लाडला बेटा, मेरा करण सात समंदर पार रहता है, चौबीस घंटे में से उन्नीस घंटे काम करता है, लेकिन अपनी माँ को खुश करना और उसके चेहरे पर मुस्कान लाना कभी नहीं भूलता। हर महीने की तरह इस महीने भी करण ने तोहफे और पैसे भेजे हैं। कितना ख्याल रखता है ना वो हमारा।
आखिर भाई किसका है? भगवान करे करण भाई को इतनी तरक्की मिले, इतनी तरक्की मिले कि बस उनकी लाइफ में खुशियां और पैसे कभी कम ना हो।
तो मत दुआ कर, मैं उसके लिए हर पल दुआ करती हूँ। बाकी लोगों की दुआओं की कोई ज़रूरत ही नहीं है इतनी। जया तोहफों को बड़ी खुशी से खोलती है और करण की प्रशंसा करती ही रहती है, करती ही रहती है। लेकिन जैसे जैसे समय बीतने लगता है, करण जया से बात करना भी कम कर देता है और तो और हर महीने की तरह तोहफे और पैसे भी नहीं भेजता। फिर एक दिन जया उसे फोन लगाती है।
करण, अरे बेटा तू कहाँ है? तूने हमसे वादा किया था कि तू हमें भी अमेरिका बुलाएगा और तूने तो गिफ्ट्स भेजना, कॉल करना सब बंद कर दिया। रोज सुबह शाम तेरे फ़ोन कॉल, वीडियो कॉल और मैसेज का इंतज़ार करते रहते हैं हम सब, लेकिन तुम तो कुछ करते ही नहीं हो बेटा। हाँ माँ, I am really sorry. वो दरअसल काम का प्रेशर बहुत बढ़ गया है ना यहाँ पे। आपको तो पता है मेरी बिजनेस लाइफ कितनी हेक्टिक है और अभी तो प्रेशर डबल ट्रिपल है। इसके लिए थक जाता हूँ, रात में आके सो जाता हूँ सीधा। फिर दिन में जब मैं सोचता हूँ कि आपको कॉल लगाऊँ या आपसे या पापा से बात कर लूँ वीडियो कॉल पे, तब याद आता है कि वहाँ तो रात हो गई होगी, क्यों खामखा आपकी नींद ख़राब करूँ।
अरे नहीं नहीं बेटा, बात किया कर। तेरे फ़ोन के लिए मैं रात में भी जाग सकती हूँ, लेकिन तू ना काम के साथ साथ अपनी सेहत पर भी ध्यान दे। हाँ बेटा, ठीक है ना?
इस सब के बाद भी करण जया को ज़्यादा कॉल्स या मैसेज नहीं करता। वहीं प्रीतम और निमृत अगर कुछ लाए तभी भी जया उन्हें बस करण से तोलती रहती। माँ जी, पापा जी, ये लीजिए, आज वीकेंड है ना, तो हमने ये फाइव स्टार रेस्टोरेंट से खाना मंगवाया है। अब आप तो मामूली रेस्टोरेंट का खाना खाने से रही, इसलिए।
यह सब क्या है? इस सबसे तुम दोनों क्या साबित करना चाहते हो हाँ? अरे ज़िंदगी में पहली बार किसी फाइव स्टार रेस्टोरेंट से खाना मंगवाया है तो ज़्यादा इतराओ मत, कोई बहुत बड़ा बंगला नहीं बाँध दिया तुमने हाँ?
निमृत को बुरा लगता है और फिर वो कमरे में करण से कहती है, मैं समझती हूँ कि एक माँ के लिए उसके बच्चे एक समान होते हैं, लेकिन यहाँ पे तो माँ जी करण भाई और तुम में इतना भेदभाव करने लग गई हैं कि मैं तो हैरान रह जा रही हूँ। हर घड़ी सिर्फ ताने कसती रहती हैं इस बात पर कि तुम करण भाई से कम कमाते हो। मुझे उन पर गुस्सा नहीं आ रहा, मैं बस उनकी इन हरकतों से नाराज़ हूँ। छोड़ो ना निमृत, इट्स ओके. करण भाई उनका बड़ा बेटा है, वो उनके लिए ज़्यादा सॉफ्ट कॉर्नर रखती है और <laughs> मुझे उससे कोई नाराज़गी नहीं है। वो मुझे डांटती तो है, ताने भी ढेर सारे देती है, लेकिन मैं जानता हूँ कि अंदर से वो मुझे भी उतना ही प्यार करती है जितना कि करण भाई को। दिन गुजरते जाते हैं। करण का तो हफ्ते में एक ही बार कॉल आता है और वो भी बस एक मिनट में बात करके फ़ोन कॉल आधे में ही काट देता है और जया यहाँ प्रीतम और निमृत को बस ताने ही देती रहती है। एक रोज़ राजेंद्र की तबीयत बहुत ख़राब हो जाती है और उसे तुरंत अस्पताल ले जाया जाता है। राजेंद्र जी को दिल की कोई बीमारी है, माइनर स्टेज है, अगर जल्द से जल्द ऑपरेशन नहीं कराया तो सिचुएशन सीवियर भी हो सकती है और फिर हमारे हाथ में कुछ भी नहीं रह जाएगा सिवाय पछतावे की।
नहीं नहीं, ऐसा मत बोलिए। ऑपरेशन कराना है ना, कीजिए। कि, कितने पैसे लगेंगे डॉक्टर साहब?
पूरे दो लाख रुपए। अगले चौबीस घंटों के अंदर हमें ऑपरेशन कराना होगा। आप ध्यान रखिए कि आपसे देरी ना हो जाए। थैंक यू. डॉक्टर साहब, आप आ, आप पैसों की चिंता मत कीजिए, हम अरेंज कर देंगे। आप बस मेरा पापा का अच्छे से इलाज कीजिए। जया, प्रीतम और निमृत बहुत परेशान हो जाते हैं। जया करण को फ़ोन पर सब कुछ बताती है और उससे दो लाख रुपए मांगती है। तब
दो लाख? माँ, अब आप टेंशन मत लो, मैं रात तक भिजवाता हूँ। ठीक है बेटा, जल्दी भिजवाना है। डॉक्टर साहब ने कहा है कि इनका चौबीस घंटों में ऑपरेशन कराना है, कैसे भी करके पैसों का बंदोबस्त करना है।
वहीं दूसरी तरफ प्रीतम भी पैसों को इकट्ठा करने की काफ़ी कोशिश करता है। न जाने कितने दोस्तों से भी पैसे मांगता है, पर फिर भी वो पैसे जोड़ नहीं पाता। जया रात तक करण के इंतज़ार में बैठी रहती है, पर करण का कोई कॉल नहीं आता। प्रीतम भी हताश होकर खाली हाथ अस्पताल लौटता है।
हे माता रानी, मेरे पति को बचा लो। ये करण का अभी तक कुछ पता ही नहीं है।
तभी करण का वॉइस मैसेज आता है जिसमें वो कहता है,
माफ़ कीजिएगा माँ, हाल ही में मैंने नया घर लिया है यहाँ अमेरिका में।
आपको मैंने जिनके फ़ोटोज़ भेजे थे ना तो सारे पैसे वहीं खर्च हो गए हैं। चौबीस घंटे पूरे होने में और पाँच घंटे बचे हैं ना। अब मैं देखता हूँ अगर कुछ हो पाया तो।
करण बस टरकाता रहता है और पैसे नहीं भेजता। फिर अंत में निमृत अपने सारे गहनों को बेचकर आखिरी मिनट पर पैसे लाती है और डॉक्टर्स ऑपरेशन शुरू करते हैं और फिर ठीक होकर राजेंद्र घर लौट आते हैं। तभी जया की आंखें भर आती है और उसे अपनी गलतियों पर बहुत शर्मिंदगी महसूस होती है।
मुझे माफ़ कर दो प्रीतम बेटा, निमृत बहू। मैंने हमेशा बस करण और तुम में फ़र्क किया पैसों का, औहदे का। लेकिन आज जिस पर इतना विश्वास किया, जिससे इतनी उम्मीद की, उसी ने उसी ने भरोसे को चूर चूर कर दिया। आज एक माँ होकर मुझे बहुत बुरा लग रहा है। प्रीतम बेटा माफ़ कर दे मुझे, तेरी माँ से भूल हो गई।
नहीं नहीं माँ, ऐसा मत बोलिए। आप प्लीज़ मुझसे माफ़ी मत मांगिए। आप मेरे लिए मेरी भगवान हो।
भगवान तुझ जैसा बेटा और निमृत जैसी बहू हर किसी को दे। करण से ये उम्मीद नहीं थी। दूर रहकर वो हम सबको भूल गया। उसे इस बात की जरा भी चिंता या घबराहट नहीं हुई कि उसके पिता का अगर अगले चौबीस घंटों में ऑपरेशन नहीं हुआ तो उनकी जान खतरे में पड़ सकती है। बहुत कठोर हो गई है ये दुनिया और साथ ही अपने सगे रिश्ते भी खोखले होते जा रहे हैं।
जो हुआ सो हुआ। अब से हम चारों अपने जीवन की एक नई शुरुआत करेंगे। माना कि नए साल को आने में अब भी वक्त है, फिर भी हम इस शुरुआत का आरंभ कर देंगे। अब से नो उदासी, ओनली खुशी। क्यों माँ जी, है ना?
हाँ बहू।
जया को आखिरकार प्रीतम और निमृत का मूल समझ में आ ही जाता है और फिर चारों भी खुशी से एक साथ रहने लगते हैं।